प्रशाइना कहवाई मी रखता लोचरियां ललचाई जोता है उरे हरखाई एवों रूप रस्यादों के जोता है उरे हरखाई रखता लोचरियां ललचाई जेमना दिव्य द्रव्याना विन्योग थकी राजकोटनी वेसलों सस्य ना अंगनेया दिव्य शियमना गुणगान मनोर ससिद्ध थेशक्योचे एवा महाभाग मनोर थियों सोनी परश्वतमदास कारिदास भायवदर्वाडा बरत कुमार हस्मुकलाल लाठिगरा मदू बेन बरतबाई लाठिगरा सुमित कुमार बरतबाई लाठिगरा राधिका बेन सुमित कुमार लाठिगरा जस्मिन कुमार विनोध भाई चोकसी डॉक्टर खुश्वु बेन जस्मिन कुमार चोकसी जेवो नडियाद स्तित छे अंजली बेन बरतबाई लाठिगरा अने आरुष बेन सुमित कुमार लाठिगरा सैतना सव बगवदियो आचारे वर्योंने माल्यार पन करी अने भाववन ना करी राचे ये जीते गोलोक्वासी मगनलाल चगनलाल वेडिया परिवार ना गंगर स्वरुप रमा बेन जीतेस भाई मगनलाल वेडिया दक्षा बेन जीतेस भाई वेडिया अतुल भाई मगनलाल वेडिया अने नीना बेन अतुल भाई वेडिया सहीत नो वेडिया परिवार शांतिलाल हरीलाल पारेख ना प्रवुदास भाई शिल्पा लाइफस्टाइल परिवार नेरेंडर सिंग जी करण सी जी जाड़े जानो रंजी सी जी जाड़े जा परिवार हरेश भाई मगनलाल पोपट परिवार ना अंसोया बेन, सोनल बेन, विशाल भाई अने ख्याती बेन पोपट परिवार नागरदास, अनन जी, वागडियाना, शी वसंत भाई, दनगवरी बेन, विजे भाई, तेमा जेहस भाई सहित नो परिवार आचारे वर्योंने, शी अमनाजी ने मल्यार प्रण करी, अने पोटानी भाई वक्ती अभी वक्त करी रहा छो सासर्यून शोहाए मारे, बियरना रहवाहे सासर्यून शोहाए मारे, सयोह ने महरानी जी, की जै यर ना रहवाय मनडू आ कोडव्या कोडथाय मनडू आ कोडव्या कोडथाय निरखता दोचनिया नरचाय जोता है योरे हर खाय एभू रूप रस्यानों के जोता है योरे हर खाय निरखता दोचनिया नरचाय एभू रूप रस्यानों मुख्यमनोति परिवारना बरत भैना नाना भाई श्री राजु भाई यमना बदेविशी बालकृष्ण भाई यमना बेन वासंति बेनने कला बेननू पन अहीं स्वागत साथे आच्छनम द्वै पायनम वन्ने कृष्णम वन्दे प्रथा सुतम श्री कृष्ण्य नम श्री गोपी जन वल भाय नम वाई श्री मद आचार्य चरण गमले भू नम अ शी गुसाइजी परंदयाल वे नमः शी गुरू वे नमः मंचस्त विराजमान पुझे अम्मा, पुझे आपश्री, चिरंजी वरसेश वावा, अने आ वल्लभी शृष्टीना भग्वचर्णानुरागी वैश्नवरंदो, आज अमारू जेमना कारणे, जेमना थी अमारू अस्तित्व छे, एवा पुझ्टी मार्गना प्रवर्तक, शीमद आचार्य चरण, महा प्रभुजीना प्रागट्य उत्सवनी, आप सवने खुब-खुब वधाई, श्री वल्लबनों सु स्वरूप छे, के भी वल्लब ग्रपा करे छे जीवो पर, ए आपड़े आजना श्लोक प्रमाने समझवानी कोशिश कर सू, अने आश्री वल्लबनी क्रपाज छे, कारण के श्री वल्लबेज यमनाश्टक नी रचना करी छे, अने यमनी क्रपाज छे, जे आजे आपड़ने आ कथा रसपान करवानों, अने मने आ कथा रसपान करावानों अवसर प्राप्त थयो छे, श्री वल्लब स्वरूपोनी मारा पर नानपन्थी घणी क्रपा रही छे सदेई वेमना आशिर्वाद एमनी क्रपा मारा पर रही छे जेना थी आप पुष्टी मार्गमा हुँ आगण वद्वानू प्रयास करी रही छो अन्य एवीज क्रपा मारा मोटा नानी जी नित्य लिलास परम पूझे रत्न प्रभावोजी ये मारा पर करी छे तेमज परम पूझे मारा मामा जी हरी राई जी ये मारा उपर घणी क्रपा करी छे नित्य लिलास का नईया लाज जी मारा उपर घणी क्रपा रही छे आप बद्धा वल्लब स्वरूपो ना छत्र छाया मा हुँ मोटी थाई छो ए बद्धा स्वरूपो ने हुँ नत्मस्तक थाई ने वंदन करू छु आजे अने एवाज वल्लब स्वरूपो एज हमने नानपंथी मारा उपर क्रपा करी छे अने श्री प्रभूनी क्रपा थी लगन पछी पन एज वल्लब स्वरूपे हमेशा मारा उपर पोतानों हाथ राखी ओछे अने एव वल्लबनी क्रपा हुमारा जिंदगी मां क्यारे पन नहीं भूलूँ कारण के एज वल्लब बालक स्वरूपे पूज्य दादा जी है पूज्य नाइना है अने आप श्री है मने खूब प्रोच साहन आप यो छे खूब आशिर्वाद आपिया छे खूबच शिक्षा आपी छे अने आ पुष्टी मार्गियनों ज्यान मारा रदय मां प्रवेश करावयो छे आ कथानू लाइव प्रसारन थाई रही हुचे साधना चैनल मा गणा वैश्णवोना फोन आवे छे घणा एम भी इनती करे छे के जे जे आपमां आमने श्री अमनाजी नों स्वरूप देखाये छे हुँ आप बद्धाना भावनी खूब सराहना करूचू खूब रिस्पेक्ट करूचू तमारी फीलिंग्स ने पण वैश्णवों हुँ तमने एटलूज केवा मांगूचू के श्री यमनाजी नी चरण रजनो पण अधिकार मारा माते नती हुँ एनी पण इटली भी लायक पोता ने नती मानती तो तम्में एवु मारा मा भाव नहीं राखो के हुँ यमनाजी नों स्वरूप आईस एमनी कृपानी मांगनी तो मैं हमेशा कई री छे पड़ हुँ यमनाजी नों स्वरूप नती एटलो अधिकार मने नती जो आपने मारा मा भाव राखो होए तो एक शिक्षक नों भाव राखो के जे ज्यान जे स्वरूप नहीं समझ मने वांचन करवा थी अने आप बदा वल्लब स्वरूपो ने क्रपाथे प्राप्त थाईचे एएक शिक्षक रीते एस्वरूप ने समझावानों प्रयास करूँ छू एक भगवदिय जीव जानों के एक भगवदिय जीव बीजा भगवदिय जीव ने शी ठाकोर जी नी सन्मुक शी यमना जी नी सन्मुक करवा आवियो छे एवो भाव मारा मारा आखो पन मन यमना जी न पहो एमारो अधिकार न थी एटली हूँ काबिल न थी थै आपने समय ओछो पड़े छे उँ लागे छे काले आखो शलोक रही गए गयो तो आजे आपने पंचम शलोक दी शी यमना श्टकना पंचम शलोक दी आजना कथा नू आरंव करिये छे आ शलोक मा श्री यमना जी नो उतकर्ष शी आचार्य चरण आपने बतावी रहा छे आपड़े सव आ पांचमाश लोक नो एक स्वरे गायन करिये पच्छी कथाने आरंब करिये यया चरन पग्मजा मुररी पोप्रियम भावुका समागमन तो भवत सकद सेधिता सेवता तयास ज्रशतामिया कमल जास पद्नेवयत हरी प्रियक निंदया मनसी में सलास्थियता पहला चार शलोक माः शी यमनाजी नो एश्वर्यनो वर्णन करिया पची आ पांचमा शलोक माः श्री यमनाजी नी श्रेश्टता बतावा आचार्य चरण श्री यमनाजी ने गंगाजी ने लक्ष्मी जी साथे सर्खाव्या चे यया चरण पदमजा मुररिपू प्रियम भाव का यया एटले जेमनी साथे जेमना संग थी चरण पदमजा एटले गंगाजी श्री गुसाईजी ये तेमनी विवृत्ती माँ भगवदिया नाम इम बहुवचन नो प्रयोग करीने चार भगवदियों नो स्मर्ण करियों छे कमल जा एटले लक्ष्मी जी चरण पदमजा जे छाकोर जीना चरण कमल माथी प्रगट भया छे एवा गंगाजी अने तुलसी जी अने मुख पदमजा एटले सरस्वती जी जे श्री ठाकोर जीना मुख कमल माथी प्रगट खेया छे आ चारे देवियों भगवदिया छे बीजा जीवों मा उतकर्ष कर नार छे पण आ चार देवियों मा उतकर्ष वधावनार श्री यमनाजी छे एमा उतकर्ष कर नार श्री यमनाजी छे अने शी गुसाईजी आज्या करे छे के भगवदियों मा पण उतकर्ष क्वधार नार श्री यमनाजी ना उतकर्ष नू कोण वर्णन करी शके अने आ वातने समझावा प्रस्तुत श्लोक मा आशी आचारे चरणे गंगाजी अने लक्षमी जी साथे शी यमनाजी नी सरखामणी करी छे अने शी यमनाजी नी सू विलक्षन ता छे ए आशी लोक मा आपणने खबर पड़े छे हवे चरण पद्मजा होवा थी गंगाजी भप्ती रूप छे कारण के शी ठाकोर जीना चरण आरविंद छे ए निर्दोश पूर्ण भप्ती रूप छे अने कारणना गुणो होई एज कार्यना गुणो होई छे जे माटीनी ठंडक छे ए माटला माँ भी आवे छे अने एटला माटे श्री गंगाजी ठाकोर जीना चरण माथी प्रगट या छे माटे गंगाजी माँ पण भग्तीना गुणो बिराजमान छे अने आवा गंगाजीना स्वरूपनी भावना करीने जे गंगाजीनों सेवन करे छे तेमना रधैमा भी भक्तीनों उदै थाई छे शी कृष्णना चरण कमल माथी प्रगट थेई गंगाजी भूतल पर पधारिया छे पंश्री गंगाजी प्रभूना प्रिया न थी आप तो तेमना दासी छो एक कथा माभी वर्णन मडे छे के गंगाजीनों एवो मनोरत हा तो के प्रभू क्यारे मारा जल्मा स्नान करीने मने सर्व अंगनू स्पर्ष जन्नित सुख आपे अने मने पोताना प्रिया रीते स्वीकारे पन एशी ठाकोर्जीना चरण माधी प्रक्षालित थयो छे एजल माटे प्रभू कोई दिवस पन गंगाजीना जल्मा स्नान ना करे गंगाजीने बहु ताप था तो बहु विरह था तो अने एक दिवस गंगाजी पोताना दुख ने लईने भक्त ताप हारे नी एवा श्री यमनाजी पासे गया यमनाजीने पोतानो दुख व्यक्त करी रहा छे के मारो एवो मनोरत छे के प्रभू मारा जल्मा स्नान करे एक यारे पूर्ण थासे यमनाजी एगंगाजी ने कयू के पहला आप प्रसन्न चित थी आनंद पूर्वक मारा जल्मा मडीने मारा मिलननो सोबाग्य प्राप्त करो एप अची भक्त वत्सल प्रभू तमारा हार्दिक मनोरत ने पूर्ण करसे अने एस सांभरताज गंगाजी आनंद चित थी उत्साहित चित थी अनेक गणा वेग साथे प्रयाग शेत्रमाशी यमना जीना जल्मा जैने प्रवेश करयो अने गंगा अने यमना नो आ मिलन जोता सरस्वती थी पण न रेवायू माटे सरस्वती जी पण आमा जोडाया अने गंगा यमना अने सरस्वती नो आ त्रिवेणी संग मुझोईने प्रभूपन चकित थाई गया अने शी कृष्णा ये स्वयम वेणी माधवनो स्वरूप धारण करीने आ त्रिवेणी संगम मा कूदको मारेयो चे अने एम यमना जीनी क्रपाथी गंगा जीनो मनोरत पूर्ण थायो चे भक्तोनो एवो सभाव होए चे कि ए पोताना नाम ने प्रगट नथी थवा देता माटे शी यमना जी ये गंगा जीने कहिऊ कि हवे अईया थी आगड आपणो मिलन स्वरूप तो शामज रेसे पर एनो नाम यमना नहीं गंगा ज रेसे एवा क्रपालू शी यमना जी छे अने आगड कहिऊ मुर रिपू प्रियम भावुका एटले आपणे पेला वर्णन करियो हतो के मुर देत्यनु वद्ध करनार मुर राक्षस न रिपू करनार भगवान शी कृष्ण छे अने यमना जीना संगम थी गंगा जी ए मुरारीना प्रिया बनिया छे प्रियम भावुका ना बे भाव आचारी चरणो स्पष्ट करी रहा छे प्रियम भावुका एटले भगवानने प्रिया लागे एवु करे अने भगवानने पोतानो गुणगान अती प्रिया छे भगवानने पोतानी सेवा अती प्रिया छे माटे श्री यमनाजी ए सेवोपयोगी देह श्री गंगाजीने गुणगान करवा माटे अने भगवाननी सेवा करवा माटे दान करयो छे अने यमनाजीना संगम थी यमना आ दान थी गंगाजी पन पोताना भगतोंने भगवत सेवोपयोगी देहनी प्राप्ती करावे छे अने प्रभूनी सेवा करता करे छे अने एटले श्री गंगाजी भगवानने प्रिय बन्या छे कारण के जे पन जीव भगवाननी सेवा स्वयम करे अने बीजाओने भी प्रभुनी सेवा करवा माटे उत्साहित करे एना पर प्रभु बहु प्रसन्न थाई छे अने प्रियम भावुकानो बीजो भाव श्री पुर्षोत्तम जी बतावे छे के जे पहला आपने अप्रिय होए अने पछी ए प्रिय थाई एटले पन प्रियम भावुका केवाई छे गंगाजल प्रभुना चरण कमलने धोवे छे माटे ए गंगाजल प्रभुने प्रिय न थी प्रभुनी सेवा माँ पन लेवा माँ नोतो आउतो पण यमनाजी ना संगम थी ए गंगा जल पण प्रभूनी सेवा लायक बन्यों छे ए जे अशुद्धी एमा हती ए पण शुद्ध थाई गई छे ए शी यमनाजी ना संगम थी एमने प्राप्त थाईयों छे वस्तुतह चरण प्रक्षालित जल रूप होवाना कारणे शी गंगाजी ठाकोर्जी ने प्रिय ना हता पण शी यमनाजी ना संगम थी प्रभूना मात्र एक अंग थी संबंध राखवावाडा भक्ती रूप गंगाजी हवे ए मुरारी भगवानना प्रीती वाहीनी बनी गया छे एमना प्रीती पात्र बनी गया छे अने ए मुरारी जे भक्तोंने स्वप्राप्ती ना उपस्थिती जे अंतरायों आवे छे ए दूर करे छे गंगाजी ए मुरारी ना प्रीय बनी गया छे आगड कयू समागमन तो भवत सकल सिद्धिदा सेवताम शी यमना जी करुणा में द्रिष्टी थी शी यमना जीनी करुणा में द्रिष्टी जे कोई उपर पड़े तो आप एने पूर्णा नंदनी प्राप्ती करावो छो ए आपनो स्वभाव छे अने आपना समागम थी गंगाजीने प्रभूनो प्रियत्वनी प्राप्ती थाई छे ए तो आपे शी गंगाजीने दान करियो पन आपे तो पोताना लक्षन पन गंगाजीने दान करी दिधा छे श्री गंगाजी प्रियम भाव का तो बनिया छे मुरारी ना प्रिया तो बनिया छे पर आपने आगल कईू सकल सिद्धी दा एटले सकल सिद्धी दातरी पन बनी गया छे जे प्रथम श्लोक मा वर्णन करे यो हतो कि श्री यमनाजी सकल सिद्धी नू दान करे छे एज सकल सिद्धियों नू दान जारे गंगाजी श्री यमनाजी ना शरणे आविया एज सकल सिद्धियों नू दान यमनाजी ये गंगाजी ने पड़ करियो छे अने यमनाजी ना संगम थीज गंगाजी प्रभु लायक बनिया छे, प्रभु नी प्रीतिना पात्र बनिया छे अर्थात प्रयाग तीर्थ नो यमनाजल मिश्रित गंगाजल नो सेवन करनार ने गंगाजी आ सर्व सिद्धियों नी प्राप्ति करावे छे शी द्वारकेश्री महराज सकल सिद्धिनो एक भव सुंदर भाव कही रया छे कलाभी शोडश कलाभी ही सह वर्तते इती सकल हा पूर्ण पुर्षोत्तम हा शी कृष्ण हा एकले सकल कला सोल कड़ाओ थी परिपूर्ण एवा पूर्ण पुर्षोत्तम शी कृष्ण चे जेमना माटे सकल शब्द कही हो छे अने ए सकल पूर्ण पुर्षोत्तम नी सिद्धी एकले के एमनी प्राप्ति एनो दा एटले के एनो दान करवा वाड़ा श्री गंगाजी यमनाजी नी क्रपाथी बनिया चे सकल कलाओ थी पूर्ण भगवान श्री कृष्णनो दान श्री गंगाजी पन करवा समर्थ बनिया चे अने जे जे नामा आविष्ट थाई जाए ए तेनो कार्य करवा लागे खांड मा जल पड़े तो जल मा पन खांड नी मिठास आवे छे एवीज रीते जारे रासनी वच्चे प्रभू अंतरध्यान थाई गया हता जारे प्रभू ए गोपियों नी सनमुख्थी हटी ने एमना रदयमा आविष्ट थाई गया हता अने जेनाती सू थाई यू के ए गोपिकाओ स्वयम भगवान नी क्रीडा करवा लागी भगवान नी लीलानू अनुकरण करवा लागी कास्याश्चित पूतना यंत्या क्रिष्णा यंत्य पिबत्स्तनम तोका यित्वा सदत्रुन्या पदा हंच कटा यितम एटले जारे शीक्रिष्ण रास वच्चे अंतरध्यान थाई गया गोपियो एमनी लीलावनू अनुकरण करवा लागी छे केमके प्रभू एमा आविष्ट थेई गया छे एमना रदैमा प्रवेश करी गया छे तो कोई गोपी पूतना बनी छे तो कोई गोपी एपूतना नू वद्ध करवा आवी छे कोई गोपी शकटासुर बनी छे तो बीजी गोपी नाना बाल कृष्ण बनी ने रोता रोता तेमने लात मारे छे अने तेमज जारेशी यमना जी गंगा जीमा प्रवेश करी जाय छे तो यमना जीना गुणोपन गंगा जीमा आविष्ट थई जाय छे एवो भाव छे गंगा जी ज्यान स्वरूपा छे गंगा जीना उतकर्ष्णू वर्णन इतिहास पुराणों आदीमा मले छे परंतुशी यमना जी साथे संगम थया पछी वेदोपन वर्णन करी रहा छे सीता सिते यत्र संगते तत्रोन तासो दिवुमुत पतंती यईवे तन्वाम विस्रजंती धी रास्ते जनासो अम्रितत्वं भजनते एटले गोर वर्णा यमना जी गोर वर्णा गंगा जी अने श्याम स्वरूपा श्री यमना जीनो जया मिलन थाए छे त्या स्नान पान करवा वाडाने स्वर्ग सुखनी प्राप्ती थाए छे अने त्या देहत्याग करवा वाडाने अम्रितत्वनी प्राप्ती थाए छे एवो वेदो मा पण वर्णन प्राप्त थाए छे अने आ उतकर्ष करनारा गंगाजी श्री यमना जीना समागम थीक धया छे अने श्री यमना जी एटला क्रपाल छे कि जे एमना आश्रित आवे छे तिमने पोता जेवो स्वरूब पोता ना जीवा गुणोंनू दान करी तिमने भी भक्तोंना अनुकूल वनावे छे एपन भक्तोंने आनंद आपनारा भक्तोंने सुख आपनारा भक्तोंने फल आपनारा बनी जाये छे आवा भक्तानों गुण यमनाजी नी समानता कोण करी शके